हेलो प्यारे स्टूडेंट्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल फिजिक्स क्लासेस में। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम यहाँ पर अपनी बोर्ड परीक्षा 2024 से संबंधित जो हमारा विज्ञान है, उस विज्ञान में आने वाले 20 नंबर के बहुविकल्प प्रश्नों को करने जा रहे हैं। तो जैसे हम चैप्टर वाइज चल रहे हैं तो चैप्टर वाइज में चैप्टर नंबर वन जो आपका है रासायनिक अभिक्रियाएँ एवं समीकरण, उसमें लगभग आपकी दो क्लासेस आएंगी। तो ये एक लेक्चर में ले चुका हूँ पहले ही, उसमें बारह क्वेश्चन थे ऑब्जेक्टिव टाइप mcqs और लगभग अट्ठारह क्वेश्चन इसमें हैं। तो बारह और अट्ठारह लगभग तीस क्वेश्चन हो जाएंगे आपके एक चैप्टर से। आप ये तीस क्वेश्चन कर लेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा और इससे बाहर नहीं आएगा एग्ज़ाम में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर नंबर फर्स्ट रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण के पार्ट टू को। आइए देखते हैं। Question number one, question number one पढ़ते हैं, क्या है हमारे पास question number one. Question number one में देखते हैं कि एक तेल के नमूने को लंबे समय तक संग्रहण करने के लिए निम्न में से किस गैस का प्रयोग किया जाता है। तो आपको बताना है कि अगर हमें किसी नमूने को, तेल का नमूना है, उसको लंबे समय तक रखना है तो हम किसका प्रयोग करेंगे, बताइए। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था विकृत गंधिता के बारे में। किसके बारे में? विकृत गंधिता। विकृत गंधिता, विकृत गंधिता क्या होती थी कि अगर आप किसी ऐसे खाद्य पदार्थ को जिसमें वसा, तेल वगैरह मिला हुआ है, उसको लंबे समय तक रख देते हैं तो उसमें स्मेल आने लगती है, इसको बोलते हैं विकृत गंधिता। तो इस विकृत गंधिता का क्या का, क्या इस विकृत गंधिता को दूर करने के लिए हम क्या, किस गैस का प्रयोग करते हैं। आपने देखा होगा कि जो चिप्स वगैरह के पैकेट होते हैं, कुरकुरे होते हैं, उसमें भी यूज किया जाता है इन गैसों का। तो बताइए कौन सी गैस होगी? तो इसमें हमारी जो गैस होगी जिसका हम यूज करते हैं वो गैस होगी हमारे पास, एक तो हम हीलियम का यूज़ करते हैं और दूसरी नाइट्रोजन, जो हमारी अक्रिय गैस होती है, हीलियम और नाइट्रोजन। तो कौन सा ऑप्शन सही है इसका? ऑप्शन नंबर डी। हम किस किस का यूज करेंगे? हीलियम और किसका? नाइट्रोजन, या तो हीलियम का या फिर नाइट्रोजन का। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
Question number two, question number two देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्न में से ऊष्माशोषी अभिक्रिया अभिक्रियाएं हैं। आपको बताना है कि इसमें से ऊष्माशोषी अभिक्रिया क्या है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ऊष्माशोषी अभिक्रिया एक ऐसी अभिक्रिया है जिसमें ऊष्मा का अवशोषण होगा, और ऊष्माक्षेपी एक ऐसी अभिक्रिया है जिसमें ऊष्मा का उत्सर्जन होता है। तो जब ऊष्मा का शोषण होगा तो वो, वो जो बर्तन या जिस भी प्रक्रम में वो होगा वो ठंडा हो जाएगा, और ऊष्मा का उत्सर्जन होगा तो वो बर्तन गर्म हो जाएगा। तो इसमें बताना है हमें ऊष्माशोषी अभिक्रिया कौन सी है। तो देखते हैं कौन सी है ऊष्माशोषी अभिक्रिया हमारे पास। तो हमारे पास जो ऊष्माशोषी अभिक्रिया होगी, नंबर क्वेश्चन नंबर टू, अगर आप शुष्क बर्फ का ऊर्ध्वपातन करते हैं, पहला है सल्फ्यूरिक अम्ल का तनुकरण, अम्ल का तनुकरण कर रहे हैं, लिक्विड से लिक्विड में बदल रहे हैं, नहीं होगी, ठीक है। आप क्या करते हैं, शुष्क बर्फ का ऊर्ध्वपातन, आप, आप बर्फ लें आइस, और इसका क्या कर दें, ऊर्ध्वपातन। ऊर्ध्वपातन प्रोसेस आपको पता होगा, नहीं पता है तो बता दीजिए कमेंट बॉक्स में ऊर्ध्वपातन क्या होता है, ठीक है। सभी को बताना है कि क्या होता है ऊर्ध्वपातन, किसे बोलते हैं। ये आपके लिए होमवर्क है, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि ऊर्ध्वपातन से आप क्या समझते हैं। तो एक शुष्क बर्फ का ऊर्ध्वपातन और दूसरा आपके पास जल का वाष्प में परिवर्तन। तो ये दो दोनों जो एग्जाम्पल होते हैं, जल से वाष्प बनना और शुष्क बर्फ का ऊर्ध्वपातन, ये दोनों एग्जाम्पल होते हैं आपके किसके, ये दोनों आपके एग्जाम्पल होते हैं ऊष्माशोषी अभिक्रिया के। तो इसमें दो ऑप्शन ठीक होंगे, कौन कौन से, ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी। हालांकि आपको ऐसा क्वेश्चन पेपर में नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी मिलेगा, लेकिन उसमें ऑप्शन मिलेंगे कि वन और टू, टू और थ्री, थ्री और फोर या सभी। तो इसमें कौन सा ऑप्शन आएगा, ऑप्शन नंबर टू और फोर। देखते हैं next question, question number three. Question number three बोल रहा है जंग का रासायनिक सूत्र है। बताइए जंग का रासायनिक सूत्र है। डायग्राम में आपको दिख रहा होगा कि जंग, जंग किसे बोलते हैं, लोहे पर जंग का लग जाना। जैसे आप इस, इस टॉपिक को आपने पढ़ा था धातुओं के संक्षारण में, क्या होता है कि धातुओं का नमी और वायु के संपर्क में आते ही धीरे धीरे नष्ट होना स्टार्ट हो जाता है धातुएं, यानी कि उनका क्षरण होना स्टार्ट हो जाता है। इसको बोलते हैं हम धातुओं का संक्षारण। यहाँ आप डायग्राम में देख सकते हैं, ये आपको डायग्राम दिखाया हुआ है। इस डायग्राम में आप देखिए कि यहाँ पर आपका लोहा था और ये जंग लगने के बाद कैसा दिखने लगा, ठीक है, तो ब्राउन टाइप का दिखने लगा, इसका क्षरण होने लगा। तो उस हमें लोहे के जो जंग लगता है उसका हमें सूत्र बताना है क्या होगा। तो लोहे का जल जो रासायनिक सूत्र है जंग का, वो कैसे बनता है, F E two O three into X H two O.
क्या होता है? F E two O three into X H two O. देखिए कौन सा ऑप्शन है, option number C, F E two O three into X H two O. तो क्या ऑप्शन होगा आपके पास? Option number C, F E two O three into X H two O. ठीक है, अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number four, question number four देखिए, कार्बन मोनोऑक्साइड की क्लोरीन के साथ अभिक्रिया द्वारा कार्बोनिल क्लोराइड का बनना उदाहरण है। देखिए क्या है, कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड का फॉर्मूला होता है सी ओ का क्लोरीन के साथ सी एल टू, तो क्या बन रहा है सी ओ सी एल टू। ये किसका फॉर्मूला है? कार्बोनिल क्लोराइड का। यहाँ पर आप देखेंगे कि एक यौगिक दूसरे के यौगिक के साथ जुड़ गया, यानी कि संयोजित हो गया, तो इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं हम, बताइए कौन सी प्रक्रिया बोलेंगे? संयोजन अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया बोलेंगे? संयोजन अभिक्रिया। वियोजन इसका उल्टा होता जब वो टूटता दो या दो से ज़्यादा में। विस्थापन जब किसी तत्व को विस्थापित करके उसकी जगह पर दूसरा तत्व आ जाएगा और दो बार ऐसा होगा तो उसको बोलते हैं द्विविस्थापन। क्या बोलते हैं? द्विविस्थापन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कार्बन के वायु में जलने पर कार्बन डाइऑक्साइड का बनना। डायग्राम में आपको दिखाया हुआ है कि कार्बन जब ऑक्सीजन के साथ कार्बन के वायु में जलने पर क्या बन गया आपके पास? कार्बन डाइऑक्साइड। क्या बना है? Carbon dioxide. तो उस कार्बन डाइऑक्साइड जो बना है ये कौन सी अभिक्रिया है बताइए? अभी जो क्वेश्चन नंबर फोर था वो बिल्कुल इसी के जैसा था, इसमें बताइए क्या होगा? क्वेश्चन नंबर फोर जो आपने किया है बिल्कुल सेम था, बताइए क्या होगा? इसका भी आपका ऑप्शन नंबर क्या होगा? संयोजन अभिक्रिया नंबर बी। यहाँ पर भी कार्बन ऑक्सीजन के साथ योग हुआ है तो कौन सी अभिक्रिया होगी? संयोजन अभिक्रिया। ठीक है, चलते हैं आगे। Question number six, question number six देखते हैं अपना। C U O plus H two, equation C U plus H two O में एच टू ओ का हुआ है। यहाँ पर आपको दिखाया हुआ है, देखिए एच टू ओ का बताना है आपके साथ, आपके यहाँ पर एच टू ओ में क्या हुआ है। देखिए एच टू से क्या बना है? H two O, C U से सी यू ओ से क्या बना है? सी यू. ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे पहले वाले में, इस वाले में, इसमें क्या हुआ है कि ऑक्सीजन बाहर निकली है, यानी कि ऑक्सीजन का रिमूवल हुआ है। तो जब किसी भी अभिक्रिया में ऑक्सीजन का रिमूवल होता है तो वो क्या कहलाती है?
वो कहलाती है आपके पास अपचयन। और जब ऑक्सीजन का योग होता है तो वो अभिक्रिया कहलाती है ऑक्सीकरण। क्या कहलाती है? ऑक्सीकरण। तो बताइए H2 से H2O का बनना क्या कहलाता है? क्या कहलाएगा आपके पास? ऑक्सीकरण। क्या कहलाएगा? ऑक्सीकरण। तो सही आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन नंबर ऑक्सीकरण। ऑक्सीकरण का दूसरा नाम क्या होता है? उपचयन। क्या होता है? उपचयन। क्या होता है? उपचयन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। इसी तरह से आप तैयारी करते रहिए, आपके नंबर बहुत अच्छे आएंगे एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर सेवन, इस तरह का क्वेश्चन हमने पिछली वाली वीडियो में भी देखा था। जिसने अभी पार्ट वन नहीं देखा उसको कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। Question number sorry part number one को जरूर देखिए वहाँ पर जाकर, ठीक है। और जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपके पास जो वीडियो होगी मेरी सबसे पहले आपके पास वीडियो आ जाया करेगी, ठीक है। ऐसे ही हम सभी चैप्टर की वीडियो, वीडियो पढ़ने वाले हैं, ठीक है, वीडियो देखने वाले हैं आने वाले टाइम में, ठीक है। एग्जाम से पहले आपकी सारी तैयारी करा दी जाएगी, इसी पर जुड़े रहिए हमारे साथ। क्वेश्चन नंबर सात, इलेक्ट्रॉन की परस्पर साझेदारी से बने यौगिक कहलाते हैं। जो इलेक्ट्रॉन की परस्पर साझेदारी, तो कल हमने लिखाया था इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण, इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण। तो स्थानांतरण से क्या बनते थे? स्थानांतरण से बनते थे विद्युत यौगिक, विद्युत यौगिक। और यहाँ पर क्या हुआ है? साझेदारी। क्या हुआ है? साझेदारी, जो आप चैप्टर नंबर फोर में पढ़ा है आपने कार्बन वाले में। तो साझेदारी से कौन से यौगिक बनते हैं? सह संयोजी यौगिक। कौन से यौगिक बनते हैं? सह संयोजी। तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा आपके पास? Option number A. कौन से यौगिक बनेंगे आपके पास? सह संयोजी यौगिक। अगर बराबर की साझेदारी होगी तो सहसंयोजी यौगिक, अगर स्थानांतरण होगा तो विद्युत यौगिक। चलिए next question, question number eight, बरसात के मौसम में कॉपर पर हरी परत किसके निर्माण के कारण होती है? बताइए। जो बरसात का मौसम है उसमें कॉपर के ऊपर डायग्राम में दिखाया हुआ है, देखिए डायग्राम में ये रहा आपके पास, कॉपर के ऊपर हरी परत जम गई, तो ये भी धातुओं के संचारण का एक उदाहरण है। किसका उदाहरण है? धातुओं के संक्षारण का। किसका उदाहरण है? धातुओं के संक्षारण का। लोहे पर जंग का लगना, कॉपर पर हरी परत का निर्माण होना, ये सब किसका एग्जाम्पल है? धातुओं के संक्षारण का। इससे धातु धीरे धीरे नष्ट होने लगती है। तो जो कॉपर पर हरी परत का निर्माण होता है वो किसके कारण होता है बताइए? तो बरसात के मौसम में कॉपर पर जो हरी परत का निर्माण होता है वो सी you C O three और सी यू ओ एच का whole twice, C U C O three copper carbonate और कॉपर हाइड्रोक्साइड के कारण जो कॉपर पर हरी परत का निर्माण होता है उसका नाम होता है कॉपर कार्बोनेट और कॉपर हाइड्रोक्साइड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्न में से कौन योगात्मक अभिक्रिया नहीं है? देखिए अभी मैं आपको बता चुका, संयोजन योगात्मक एक ही नाम होते हैं, इसको आप संयोजन भी बोल सकते हैं। क्या बोलते हैं? संयोजन, ठीक है, या योगात्मक, एक ही बात होती है। संयोजन का मतलब होता है दो या दो से ज़्यादा यौगिक मिलकर एक सिंगल यौगिक बना लें। तो आप ऑप्शन नंबर ए देखिए, क्या है ए में? ए देखिए, ये है आपके पास A, two H two plus O two, two H two O, क्या आपको ये योगात्मक अभिक्रिया देता है? बिल्कुल, ये आपके पास क्या है? योगात्मक अभिक्रिया है। दूसरा देखिए, दूसरा है two M G plus O two, two M G O, क्या ये योगात्मक अभिक्रिया है? बिल्कुल है, एम जी सर बिल्कुल है, एम जी ओ से जुड़ा है, तो क्या बन गया? एम जी ओ, तो ये योगात्मक अभिक्रिया है। फिर तीसरा देखते हैं आपके पास, पहले फोर्थ ऑप्शन देखिए, S two plus C L two. आप, मैं पूछूंगा आपसे क्या ये योगात्मक है? तो आप कहोगे हाँ सर योगात्मक है, क्योंकि एच टू और सी एल टू मिले हैं और एक सिंगल बन गया टू एच सी एल, तो सिंगल बन गया तो यहाँ पर योग हुआ है, तो कौन सी अभिक्रिया है? योगात्मक, तो ये भी आपके पास योगात्मक। अब ऑप्शन नंबर सी, ये कौन सी अभिक्रिया होगी? जो ऑप्शन नंबर सी है ये A G N O three plus N A C L, क्या बना है? A G C L plus N A N O three. आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है क्वेश्चन नंबर के साथ और बताना है कि क्वेश्चन नंबर नाइन में जो सी ऑप्शन है A G N O three plus N A C L, ये कौन सी अभिक्रिया का उदाहरण है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि A G N O three plus N A C L कौन सी अभिक्रिया का उदाहरण है, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन पढ़िए, क्वेश्चन में दिया था कि क्या दिया था कि कौन योगात्मक अभिक्रिया नहीं है। ये वर्ड ध्यान रखना कि कौन योगात्मक अभिक्रिया नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number ten, barium chloride plus sulphuric अम्ल, क्या बना है इससे? इससे बना है barium sulphate plus two H C L है। क्या है बताइए? इसमें आपको B A S O four के बताना, बारे में बताना है कि B A S O four क्या है। तो ये डायग्राम मैंने पिछली अभिक्रिया में भी, पिछली क्लास में भी आपको बताया था अवक्षेपण के बारे में, प्रेसिपिटेट के बारे में। तो यहाँ पर क्या बनता है? यहाँ पर बनता है आपका प्रेसिपिटेट यानी कि अवक्षेपण। तो जो अवक्षेपण होता है यहाँ पर कौन? B A S O four. जो आपका B A S O four है ये क्या बनता है? क्या बनता है ये? अवक्षेपण। क्या बनता है? अवक्षेपण। तो यहाँ पर ये उदाहरण किसका है? ये उदाहरण है आपके पास अवक्षेपण अभिक्रिया का। कौन सी है ये? अवक्षेपण, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन नंबर इलेवन, क्या होता है जब दानेदार जिंक तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया करता है? तो आपको बताना है जिंक की सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया कराने पर क्या बनेगा। देखिए अगर आप जिंक, यहाँ अभिक्रिया दिखाई हुई है, अगर आप जिंक की अभिक्रिया करेंगे H two S O four से, किससे? H two S O four से, बताइए क्या बनेगा? जिंक हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देगा, क्योंकि जिंक का स्थान अभिक्रियाशीलता श्रेणी में हाइड्रोजन से ऊपर है। तो क्या बनेगा? जिंक इसको विस्थापित करके एस ओ फोर के साथ जुड़ जाएगा और हाइड्रोजन को क्या कर देगा? बाहर निकाल देगा। तो इसका मतलब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है? क्योंकि यहाँ पर अगर आपको अभिक्रियाशीलता श्रेणी याद है तो आप तभी इस क्वेश्चन को कर पाओगे कि जिंक की सल्फ्यूरिक एसिड से अभिक्रिया कराएंगे तो क्या जिंक हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देगा, विस्थापित कर देगा? तो आंसर है यस, कर देगा। क्यों? क्योंकि अभिक्रियाशीलता श्रेणी में जिंक का स्थान हाइड्रोजन से ऊपर होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी भी होगा, सी आंसर होगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा इसका? सी। यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर ए भी आंसर है, कोई अभिक्रिया नहीं, ये भी दिया हुआ है ऑप्शन में, लेकिन आपको अभिक्रियाशीलता याद रखनी है, श्रेणी याद रखनी है, उसी श्रेणी से आप देख पाओगे कि क्या जिंक रिप्लेस कर देगा हाइड्रोजन को या नहीं। ठीक है, आपको ये देखना है कि जिंक हाइड्रोजन को रिप्लेस कर पाएगा या नहीं। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर बारह, बस बने रहिए थोड़े देर, थोड़ी देर के लिए और। क्वेश्चन नंबर बारह, उष्माक्षेपी अभिक्रिया में बताइए क्या होता है। मैंने बताया था आज पहला ही क्वेश्चन था शायद ये, कि अगर अभिक्रिया उष्मा क्षेपी होती है, उष्मा क्षेपी, तो उष्मा क्षेपी अभिक्रिया में उष्मा का क्या होता है? उत्सर्जन, यानी कि उष्मा बाहर निकलती है। और उष्मा शोषी होता है तो उष्मा शोषी में उष्मा का अवशोषण होता है। क्या होता है? अवशोषण। तो बताइए क्या होगा इसका? उष्मा क्षेपी, उष्मा क्षेपी में उष्मा का कहाँ निकलेगी? बाहर निकलेगी, यानी कि उष्मा का क्या होगा? उत्सर्जन। उष्मा का क्या होगा? उत्सर्जन। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर बी, उष्मा का क्या होता है? उत्सर्जन होता है, उष्मा का उत्सर्जन होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, मैग्नीशियम धातु का वायु में जलना है। देखिए डायग्राम दिखाया हुआ है कि जब आप मैग्नीशियम रिबन को या मैग्नीशियम सॉरी मैग्नीशियम धातु को किस में जलाएंगे? ऑक्सीजन में, वायु में, तो क्या बनता है? एमजीओ, मैग्नीशियम, उस मैग्नीशियम का क्या बनता है? Oxide, two M G two M G. ठीक है, तो मैग्नीशियम से ऑक्सीजन की अभिक्रिया हुई, वायु में जला, वायु में क्या होती है? ऑक्सीजन, तो क्या होगा? मैग्नीशियम ऑक्साइड बनेगा। और ये किसका उदाहरण है? ये तो आप बता ही देंगे, बताइए।
किसका उदाहरण है ये? मैग्नीशियम धातु का वायु में जलना है। अच्छा, इसमें बताना है कि कौन सा परिवर्तन है। नंबर ए भौतिक परिवर्तन, नंबर बी, बी कहाँ गया, नंबर बी लिख लीजिए, बी है रासायनिक परिवर्तन, ये मिसप्रिंट हो गया, रासायनिक परिवर्तन। ऑप्शन नंबर बी क्या है? रासायनिक परिवर्तन। ऑप्शन नंबर सी उत्क्रमणीय परिवर्तन, ऑप्शन नंबर डी कोई नहीं। बताइए, तो मैग्नीशियम का वायु में जलना, अगर मैग्नीशियम का काटना पूछता तो भौतिक परिवर्तन, लेकिन यहाँ पर पूछा है मैग्नीशियम का जलना, तो मैग्नीशियम का जलना कौन सा परिवर्तन है? रासायनिक। कौन सा परिवर्तन होगा? रासायनिक परिवर्तन। तो मैग्नीशियम धातु का वायु में जलना रासायनिक परिवर्तन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस समीकरण को संतुलित करना है, बताइए संतुलित करना है आपको। B two C plus X S two O equation, ये इक्वेशन का निशान है इस तरह से, Y dot B E O H का whole twice plus C H four. बताइए क्या बनेगी इसमें? एक्स और वाई के आपको मान बताना है, इसको बैलेंस करके क्या आएंगे एक्स और वाई के मान। देखिए इस एक्स की जगह पर यहाँ पर बी ई कितने हैं? दो, इधर बी ई दो आने चाहिए, दो तो मिनिमम होंगे। उसके बाद इधर देखिए सी, सी कितना है? वन, इधर कितना है? सी वन, एच देखिए दो, दो तो मिनिमम आएंगे, तो यहाँ एच अगर हम दो कर देते हैं, देखिए इधर कितने एच हैं? टू एक्स, और इधर कितने हैं? चार, तो आपको यहाँ पर मिनिमम एक्स की वैल्यू दो होगी, लेकिन आप डबल रख के देखिए पहले कि डबल रख के आंसर आता है या नहीं। देखिए पहले एक्स की वैल्यू फोर रखिए, फोर, तो यहाँ दो बी, इधर भी, इधर दो रखना पड़ेगा हमें अगर बी ई दो रखना है तो टू इधर फोर इधर रखिए। अब टू बी ई, इधर बी ई टू हो गए, इधर ओ एच, एच कितने हैं? दो, और दो दूनी चार, इधर भी एच कितने हैं? दो दूनी, सॉरी इधर एच कितने हैं? दो दूनी चार और चार ये हैं आठ, इधर कितने हो जाएंगे? इधर भी आठ हो जाएंगे, चार दूनी आठ, ठीक है। तो यह अभिक्रिया बैलेंस हो गई आपकी। यहाँ पर x की वैल्यू कितनी आएगी? फोर, और y की वैल्यू कितनी आएगी? टू। तो कौन सा ऑप्शन है आपका? देखिए ऑप्शन नंबर सी फोर और टू। देखिए आप खुद से करके देखिए इस क्वेश्चन को, समझ आ जाएगा आपको। बैलेंस करना दोनों साइड, इधर h देखना कितने हैं, चार रखोगे तो चार दूनी आठ, इधर आठ हो गए, इधर दो रखेंगे y की वैल्यू तो दो दूनी चार, चार दूनी चार और चार ये हो गए आपके पास आठ, दो ये हैं, दो दूनी चार और चार आठ, चार प्लस चार।
ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र है। अब ये जो क्वेश्चन है इनको आपको डायरेक्ट याद रखना होगा कि लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र आपके पास होता है P B N O three का होल ट्वाइस। क्या होता है? P B N O three का whole twice, P B N O three का होल ट्वाइस। बनता कैसे, अगर बनना देखना है तो पी बी और एन ओ थ्री, इस पर दो प्लस, इस पर एक माइनस, तो पी बी के साथ एक और एन ओ थ्री के पास कितना आता है? दो। तो P B N O three का होल ट्वाइस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, विकृत गंधिता को रोका जाता है। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था विकृत गंधिता क्या होती है। विकृत गंधिता क्या होती है स्टार्टिंग में बता चुका मैं आपको। तो विकृत गंधिता को रोकने के लिए बी एच ए का प्रयोग करते हैं, बिल्कुल करते हैं। बी एस ए का, बी एस टी का करते हैं, बिल्कुल करते हैं। खाद्य सामग्री को वायुरोधी पात्रों में रखकर करते हैं, बिल्कुल करते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर क्या होगा? सभी। क्या आंसर होगा इसका? सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, रेडॉक्स अभिक्रिया में होता है, बताइए रेडॉक्स में क्या होगा? रेडॉक्स, रेडॉक्स, ऑक्स का मतलब है ऑक्सीडेशन यानी कि ऑक्सीकरण। क्या मतलब है? ऑक्सीकरण। रिड का मतलब है रिडक्शन, क्या है? रिडक्शन यानी कि अपचयन। तो इस अभिक्रिया में ऑक्सीकरण भी होगा और किसी का अपचयन भी होगा। तो कौन सा ऑप्शन आएगा? ऑक्सीकरण भी अपचयन भी। रिडॉक्स की फुल फॉर्म क्या होती है? आर ई डी का मतलब होता है रिडक्शन यानी कि अपचयन, ओ एक्स का मतलब होता है ऑक्सीडेशन यानी कि ऑक्सीकरण। तो सही आंसर क्या होगा इसका बताइए? तो इसमें दोनों आएंगे, रिडक्शन भी होगा आपका और क्या होगा? ऑक्सीकरण भी, यानी कि दोनों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। शायद आज का लास्ट क्वेश्चन है ये, आज का लास्ट क्वेश्चन है। बुझे चूने का सूत्र होता है, देखिए डायग्राम में दिखाया हुआ है बुझे चूने का, यहाँ पर साथ के साथ आपको बिना बुझे चूने का भी बताना है। बिना बुझा, अगर बिना बुझे चूने की बात करते हैं तो उसका सूत्र होता है सी ए ओ, कैल्शियम ऑक्साइड। और बुझा चूने की बात करता है, बुझा चूना, तो बुझा चूना का सूत्र होगा आपके पास सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। शायद यहाँ ऑप्शन में मिसप्रिंट हो गया, ठीक है। तो सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, बिना बुझे चूने का, सॉरी बुझे चूने का सूत्र क्या होगा आपके पास? सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। तो ऑप्शन नंबर यहाँ बी गायब है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। तो यहाँ पर बिना बुझे चूने का सूत्र, सॉरी बुझे चूने का सूत्र क्या होगा? सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। क्या होगा? सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अट्ठारह और बारह लगभग तीस क्वेश्चन हो गए आपके पहले चैप्टर से। इसके बाद हम जो अपना करेंगे वो करेंगे चैप्टर नंबर टू, अम्ल, क्षार और लवण के क्वेश्चन। ठीक है, थैंक यू.